Hey guys, welcome back in YouTube channel Nikku Chaudhary vlogs में हम बात करने जा रहे हैं आज कामनी और उनकी ननंद निक्की के बारे में। काफ़ी कुछ चल रहा है यूट्यूब पर, फैमिली ड्रामा है या ये कही कि फैमिली कंट्रोवर्सी है जो कि अब काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, उसके बारे में कुछ बात करेंगे। ये एक पॉडकास्ट वीडियो है तो आप लगा लीजिए जल्दी से अपने हेडफोन और शुरू कर दीजिएगा अपना काम। सो, अभी की न्यूज़ ये है कि जो कामनी है उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया है कि वो कुछ एक्शन लेने वाली है कुछ reaction channel के लिए, क्योंकि कामनी का कहना यह है कि कुछ reaction channel ऐसे हैं जो अपने काम से अलावा भी बहुत कुछ कर रहे हैं, यानी कि वो लोग ना सिर्फ जो दिख रहा है यूट्यूब पर उस पर reaction दे रहे हैं, बल्कि वो लोग उनकी पर्सनल लाइफ में जा रहे हैं, जो चीज़ें नहीं हुई हैं उनको बढ़ा चढ़ा कर बता रहे हैं, ऐसा कामनी का कहना है। हालांकि मैं अपनी बात कहूँ तो मैंने इनके खिलाफ जितने भी reaction channel है, मतलब खिलाफ क्या बोले कि reaction channel है, मैंने किसी पर यह ध्यान नहीं दिया कि कोई पर्सनल बात कर रहा है या नहीं कर रहा है, लेकिन मैं हमेशा से ही इस चीज़ के बोलती हूँ कि भाई जो यूट्यूब पर दिखाया जा रहा है उसके ऊपर reaction देना चाहिए, ना कि पर्सनल चीज़ों के ऊपर। कई बार क्या होता है कि जो कमेंट सेक्शन होते हैं ना, उसमें कुछ लोग ऐसे कमेंट कर देते हैं जिस पर ध्यान चला जाता है। जब उन कमेंट्स पर ध्यान जाता है तो वो कमेंट्स भी पिक कर लिए जाते हैं reaction channel वाले। मैं भी बहुत सारे ऐसे कमेंट्स पिक करती हूँ। तो उन कमेंट्स पर जब reaction दिया जाता है, इसका मतलब ये नहीं होता कि उनकी पर्सनल लाइफ में या फिर उस चीज़ के लिए श्योरिटी ही दे रहे हैं कि ऐसा हुआ है। ऐसा भी कहा जाता है उसमें कि भाई ये चीज़ें उनके कमेंट सेक्शन में बोली जा रही है, और जो चीज़ें कमेंट सेक्शन में बोली जाती है वो ज़रूरी नहीं है कि सही हो, वो मोस्टली गलत ही होती है, क्योंकि हेटर्स होते हैं आपके, कुछ पसंद करने वाले होते हैं, वो कुछ भी बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर कामनी से भी मुझे एक शिकायत है, हम कुछ क्लियर बातें करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होगा मैं किसी का फेवर नहीं लेती, जहाँ पर ये कामनी हो या फिर निकी हो या कोई भी हो। मेरा एक वे रहता है कि भाई मुझे reaction देना है। आप किसी के भी फ़ैन हो सकते हैं, चाहे तो nikku के फ़ैन हो सकते हैं या फिर आप कामनी के फ़ैन हो सकते हैं। तो आप ये सोचेंगे कि आपके हिसाब से, आपकी पसंद के हिसाब से हम जो सोचे वो चीज़ें हम बोले, ये पॉसिबल नहीं होता। तो कई बार आपकी और हमारी सोच अलग-अलग इस चीज़ में हो सकती है, क्योंकि हमको reaction देना है, आपको तो सिर्फ देखना है, वीडियोस देखनी है। तो क्या हुआ है कि कई चीज़ों में मुझे nikku गलत लगती है और मैं उसको स्टार्टिंग से बोलती आई हूँ। मैं कभी nikku को क्लियरिटी नहीं दूंगी, क्लीन चिट नहीं दूंगी कि उनकी गलती नहीं है। nikku और सुमित ने अपनी पर्सनल लाइफ की बहुत सारी चीज़ें, जो घर की चीज़ें हैं, वो बताई है सोशल मीडिया पर। कहानी शुरू होती है जब कामनी की जो शादी है वो हो गई। चलो भाई शादी हो गई, सब कुछ हो गया। धीरे धीरे कामनी ने अपने ससुराल वालों का दिल जीतना शुरू कर दिया या कुछ भी है, सब कुछ सही चल रहा था। फिर अचानक से दूसरे बेटे की भी शादी होती है, उसके बाद भी सब कुछ सही चल रहा था, वो चीज़ें यूट्यूब पर दिखाई देती थी। अचानक से कामनी के हस्बैंड की जॉब चली जाती है, सारा भार जो है वो एक बेटे पर आ जाता है, छोटे पे।
जब बड़े की जॉब चली जाती है तो छोटे पर जब भार आता है तो छोटे को धीरे धीरे पूरे परिवार को भार उठाने में प्रॉब्लम होने लगती है और उनको ऐसा लगता है कि मतलब कि अगर मैं खर्चा उठा रहा हूँ तो मेरी क्यों ना चले। कई बार उनके द्वारा कामनी और उनके हस्बैंड को टोंट भी कसा गया है, ये बातें खुद कामनी ने बताई है, टोंट भी कसा गया और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर हुई हैं। इसके बाद में क्या हुआ कि कामनी ने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया, उन्होंने चलाया और उनका यूट्यूब चैनल अच्छे से चल गया, उन्होंने कमाई शुरू कर दी, उनके हस्बैंड की भी जॉब लग गई। यानी कि जो उनका बुरा टाइम था उस वक्त में उन लोगों के लिए किया तो गया, खर्चा तो किया गया, लेकिन वहाँ पर खर्चे के बदले बहुत कुछ सुना दी गई। एक कहावत है कि इंसान अगर आपके बुरे टाइम में काम भी आए ना और वो काम आकर दस बातें आपको सुना दे तो वो जो सुनाई वाली बातें हैं ना वो हमेशा याद रहती है। एहसान तो याद रहता है, लेकिन वो जो सुनाने वाली बातें होती है ना उससे आप सारे एहसान पर मिट्टी फेर देते हैं। वो काम यहाँ पर हुआ है, ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई। वहाँ पर सास का कोई जिक्र नहीं आया था, लेकिन फिर भी सास को कौन लेके आया? nikku और सुमित लेके आए अपने व्लॉग पे। पर सास का कहना यह था कि वो अपनी मर्जी से आई, वो अपनी मर्जी से आई है, nikku Sumit जो भी है लेके आए, वो आई, उन्होंने बहुत सी बातें बताई, ठीक है। लेकिन जो पर्सनल बातें थे वो फिर किसने खोली? सुमित ने। सुमित ने इतनी पर्सनल बातें उनकी बता दी कि भाई मेरा भाई तो उनको पसंद ही नहीं करता था, रखना ही नहीं चाहता था, वो तो मैं हूँ जो आगे अड़ा, मैंने कहा कि तुम नहीं को रखोगे तो मैं शादी करूँगा। मतलब क्या ये हक सुमित को था इतनी पर्सनल चीज़ें बताने का कि आप किसी औरत को ये बोल रहे हो कि इसका पति तो उसको पसंद ही नहीं करता, तो वो तो हमारी वजह से रख ली, नहीं तो ये तो औरत ही बेकार थी। मतलब ये ये चीज़ें कहने की है, मतलब बेकार का वर्ड मैंने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि आपकी बातों का मीनिंग वो बैठ रहा है वहाँ पे कि इसको तो उसका पति ही पसंद नहीं करता था, आज इसके पास पैसा है इसलिए इसकी कदर हो रही है, पर उसने वो कदर कमाई है। उनका पति किसी भी लिए कदर कर रहा है, चाहे पैसे के लिए कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, लेकिन आज के टाइम में कदर कर रहा है। स्टार्टिंग से कदर नहीं कर रहा था, कुछ रीजंस होंगे, फिर धीरे धीरे कदर करने लगे, पर करा ना, उन्होंने कमाया ना। तो आप लोगों ने उनकी तारीफ करने के बजाय आपने उनको वो पास्ट ला के सामने खड़ा कर दिया जो कि आपको नहीं लाना चाहिए था। उससे पहले भी कामनी ने जब ये बातें खोली, उन्होंने बार बार ये चीज़ें बोली कि भाई मुझसे बात करो, मुझसे बात करो, और उसके ऊपर बीच में reaction कहाँ से आया? सचिन का। एक बार भी ये नहीं बोला गया nikku और सुमित के द्वारा कि सचिन ने हमारी फैमिली के मैटर में बीच में नहीं बोलना चाहिए था। तब सचिन पर केस क्यों नहीं किया गया जो आज ये चीज़ें हो रही है? अगर reaction वाले बोलते हैं तो केस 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 केस, लेकिन अगर कोई और बोले, आपके दोस्त आपके किसी का एक का फेवर ले तो वो गलत। हालांकि मैं ये नहीं कहती कि आपको जो reaction channels below the belt आपको बात करते हैं या कुछ ज़्यादा गुस्सा निकाल रहे हैं, खुंदस निकाल रहे हैं, आप उनके लिए बोलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर कामनी की जो बात है वो कामनी की बात रखते हैं। मुझे कामनी की बात क्या गलत लग रही है, फ़िलहाल की जो कंडीशंस है उनमें nikku सही क्यों दिख रही है लोगों को और कामनी यहाँ गलत क्यों लग रही है। देखिए, मेरा हमेशा से एक चीज़ रहती है, आपके पेरेंट्स, आपके ससुराल वाले, आपके माता पिता, आप अपनी जेठानी की बुराई करें, ठीक है एक बार के लिए, भाई दोनों का बराबरी का हिस्सा होता है, जेठ जेठानी देवरानी, ठीक है आप कर आप कर रहे हैं, लेकिन जब आपके कमेंट सेक्शन में nikku के लिए इतने गंदे वर्ड्स यूज़ किया जाता है, सुकड़ी, बदतमीज़, पता ही नहीं क्या क्या लिया जाता है, आप एक बार बोलें कि ऐसा ना लिखें, या आपकी सास के लिए जब इतनी गंदी चीज़ें बोली जाती है, उल्टी सीधी चीज़ें बोली जाती है, तो उनके लिए भी बोलें कि मत करो। आप, आपका ये एक बार आपका फ़र्ज़ बनता है, आपको ने हमेशा अपनी सास की तारीफ़ की है, तो एक बार और आपको लोगों को स्ट्रिक्टली ये बोलना चाहिए कि मैं मानती हूँ कि आप मेरे लिए बहुत सपोर्ट करते हो और बहुत अच्छे हो, लेकिन प्लीज़ मेरे घर वालों को गलत ना बोलें। आप खुद समझे इस चीज़ का कि इसका इफेक्ट आपके ससुराल वाले पे कितना अच्छा पड़ेगा। तो कई बार जब होता है ना कि दिल किसी के टूट जाते हैं, रिश्ते टूट जाते हैं, तो उनको जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। अब आपको यूट्यूब पर बैठकर हज़ार लोग हज़ार कमेंट करेंगे, हज़ार तरीके की सलाह देंगे, कुछ कहेंगे उस सामने वाले से रिश्ता मत रखो, कुछ कहेंगे कि भाई धीरे धीरे रिश्ता सुधारने की कोशिश करो, लेकिन ये घर आपका है, रिश्ता आपका है, आपको किस तरीके से सुधारना है वो आपको सोचना है, ना कि कोई कमेंट करने वाला भले ही आपके वो कितने सपोर्टर हो। क्योंकि लोग सपोर्ट करने में या किसी को कहने में ना और रियल लाइफ में होने में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। अगर आप किसी को सपोर्ट कर रहे हो, कह रहे हो, आप एक वो बोल देंगे अरे मत कर यार, तेरी इज्जत का सवाल है, लेकिन जब उन्हीं चीज़ों में आप खुद आते हो ना तो इंसान को समझ में आता है कि किस जगह पर आप खड़े हो और क्या हो करना चाहिए। तो एक बार मुझे ऐसा लगता है कि एक बार कामिनी को ये ज़रूर स्ट्रॉन्गली बोलना चाहिए कि ठीक है आप मेरे सपोर्ट में हो, लेकिन प्लीज़ किसी को गंदा मत बोलो, क्योंकि जो गंदी चीज़ें बोली जा रही है ना वो बहुत ज़्यादा ओवर हो रही है। उसके लिए आपको अपने कमेंट सेक्शन अगर होल्ड करना पड़े तो करो, क्योंकि अगर आपको कुछ बोला जाता है तो आप एकदम उसके लिए आवाज़ उठाते हो। आप अपने लिए वो आवाज़ उठाओ, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो आपके अगेंस्ट है, है तो आपकी फैमिली ही ना, आप भले ही nikku के लिए भी ना बोलो, बट अपनी सास के लिए तो बोलो कि भाई उनको गलत मत बोलो। तो बहुत सारी चीज़ें सोचने की है यहाँ पर। आप, आप यूट्यूब पर किसी एक को क्लीन चिट नहीं दे सकते हो, एक नहीं कह सकते हो। इसलिए हमेशा अगर आपको reaction देखना है, अगर आपको reaction channel पसंद है, अगर आपको लगता है कि reaction channel कुछ सही बोल रहे हैं, तो प्लीज़ अपनी दोनों तरफ की आंखें खोलिए, कहाँ सही है कहाँ गलत। अगर आप सिर्फ एक को सपोर्ट करने के चक्कर में बोलेंगे तो नेचुरल सी बात है कि आपको वो reaction बुरे ही लगेंगे। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।